जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा शरीर पर दिखने वाले तिलों के बारे में। हस्तरेखा विज्ञान के आधार पर शरीर में कुछ स्थानों पर तिल हो सकते हैं। मनुष्य के शरीर में कुछ स्थानों पर तिल होना शुभ माना जाता है। वैसे शरीर पर तिल होने का शास्त्रों में बहुत वर्णन है, पर मैं यहाँ पर आपको कुछ स्थानों पर तिल होने का रहस्य बता रहा हूँ। इस वीडियो में मैं सिर्फ स्त्री जातकों के बारे में बात करूंगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, तिलों के मामले में स्त्री जातकों के यानी स्त्रियों के बाएं अंग पर तिल हो तो ज़्यादा परिणाम मिलते हैं, यानी वो ज़्यादा फायदा करते हैं। अगर दाहिने अंग पर हो तो भी फायदा मिलता है, पर फिर कम फायदा मिलता है, मगर मिलता जरूर है। फल बिल्कुल निष्प्रभावी नहीं होता है। परिणाम तो दोनों तरफ के अंगों पर होने वाले तिलों से मिलता है। एक बात मैं आप लोगों को और बताना चाहता हूं कि तिल जितना साफ सुथरा तथा खूबसूरत होगा उतना ही फल अच्छा मिलेगा। बदसूरत या टूटा फूटा हो तो अच्छा फल नहीं मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। शास्त्रानुसार यहां पर मैं पांच स्थानों पर होने वाले तिलों के बारे में बात करूंगा। नंबर एक, जिस स्त्री के मस्तक पर तिल हो उसको पति राजा के समान मिलता है। तो राजा का मतलब, राजा के समान का मतलब आजकल राजा तो होते नहीं है, तो उसका पति कोई बड़ा अफसर हो सकता है या कोई नेता हो सकता है या किसी भी संस्था का अध्यक्ष हो सकता है या व्यापार में अच्छा व्यापारी भी हो सकता है। यानी वो व्यक्ति एक तरह से प्रधान व्यक्ति होगा। जो भी कार्य वो कर रहा होगा उसमें वो मुख्य व्यक्ति होगा। गांव में हो तो ग्राम प्रधान हो सकता है, मुखिया हो सकता है गांव का, सरपंच हो सकता है, अपने समाज का मुख्य व्यक्ति हो सकता है। तो इस तरह से राजा का मतलब जानना चाहिए। नंबर दो, ललाट पर यानी मस्तक का मध्य भाग यहां पर तिल हो तो पति धनवान होगा। धनवान बताने की जरूरत नहीं है, धनवान से मतलब साफ है कि वो धनी होगा, उसके पास धन होगा, पैसा होगा, आप लोग जानते ही हैं। नंबर तीन, गाल पर तिल हो ऐसी स्त्री को बहुत ऐशो आराम मिलता है, यानी उसके पास सभी भौतिक साधन होंगे, उसके घर में कोई कमी नहीं होगी, वो उन साधनों का उपभोग करेगी। इस तरह उसे उन साधनों से आराम मिलेगी, जीवन में ऐशो आराम इस तरह उसको मिलेगा। नंबर चार, कान पर तिल हो तो उस स्त्री को गहने जेवर बहुत पहनने को मिलते हैं। माताएं बहनें गहनों के नाम से बहुत खुश हो जाती हैं, इनको गहने बहुत पसंद होते हैं, तो ये भी बहुत अच्छा है। नंबर पांच, गले पर तिल हो तो उसके घर में उसकी बात चलती है, या कहें कि घर में सभी लोग उसकी बात सुनते हैं, तो ये भी अच्छा है। गले पर तिल होना भी शुभ है।
तो ये मैंने स्त्रियों के शरीर में पांच स्थानों पर पाए जाने वाले तिलों के बारे में जानकारी दी। तिल शरीर में और भी कई स्थानों पर हो सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने आपको सिर्फ शरीर के पांच स्थानों पर पाए जाने वाले तिलों की बात की। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। सब्सक्रिप्शन पूरी तरह फ्री है। जय श्री कृष्ण।